हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग? तो देखिए, आज हम आप सभी लोगों के लिए हिंदी पेडागॉजी सी टेट का एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन को लेकर के आए हैं, जो आपके ऑनलाइन शिफ्ट में पूछे हुए हैं। ठीक है, तो देखिए हम लोग फटाफट से इम्पॉर्टेंट फिफ्टीन क्वेश्चन को करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किए हैं, वे लोग लाइक एवं सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आने वाली वीडियो का जो भी नोटिफिकेशन है वो तुरंत आपके फ़ोन में आ जाए। और सब्सक्राइब करके आप लोग बेल आइकन को भी अपना दबा दीजिएगा, ठीक है, तो उसमें आल कर दीजिएगा, ताकि जो भी हम यहाँ से वीडियो आपको अपलोड करें वो तुरंत आप लोगों के पास चला जाए। तो आइए फ्रेंड्स, हम लोग अपना हिंदी के सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं कि क्या है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा सबसे पहला क्वेश्चन है कि सुधा अपनी कक्षा में पाठ्य सामग्री में आई व्याकरण और शब्द संपदा की व्याख्या करने के लिए विद्यार्थियों के घर की भाषा या मुख्य भाषा का प्रयोग करती है। बाद में वह उन्हें उनका अनुवाद करने में मदद करती है। सुधा अपने विद्यार्थियों को अंग्रेजी सीखने में किस विधि का अनुसरण कर रही है? पहला ऑप्शन है आपका संरचनात्मक विधि, दूसरा है आपका संप्रेषणात्मक और भाषा शिक्षण, तीसरा है आपका व्याकरण अनुवाद विधि, चौथा है आपका प्रत्यक्ष विधि। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे उसने किस चीज़ के लिए बात की है कि जो सुधा के पाठ्य सामग्री हैं, ठीक है, उसमें जो व्याकरण आए हैं और जो शब्द संपदा की व्याख्या करने के लिए विद्यार्थियों के घर की भाषा यानी कि मुख्य भाषा का वो प्रयोग करती है, ठीक है, बाद में वो उसका अनुवाद करने में मदद करती है। तो देखिए फ्रेंड्स, अनुवाद कर रही है, जाहिर सी बात है, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, व्याकरण अनुवाद विधि। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका राइट ऑप्शन थ्री हो जाएगा। आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि क्यूमिन्स, ठीक है, क्यूमिन्स के अनुसार सामाजिक भाषा को और किस भाषा के नाम से जाना जाता है? पहला है आपका ऑप्शन के खेल के मैदान की भाषा, दूसरा है कक्षा कक्ष की भाषा, तीसरा है प्रयोग भाषा प्रयोगशाला, चौथा है आपका समाचार वाचन कक्षा की भाषा। तो देखिए फ्रेंड्स, जो क्यूमिक्स के अनुसार सामाजिक भाषा है उसको और किस भाषा के नाम से जाना जाता है? तो देखिए वो फ्रेंड्स आपका क्या है, खेल के मैदान की भाषा। ठीक है, क्यूमिक्स के अनुसार सामाजिक भाषा को खेल के मैदान की भाषा के नाम से जाना जाता है। ठीक है, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है, स्वनिम जागरूकता इस बात की समझ है कि, पहला ऑप्शन है भाषा में स्वनिम होते हैं, दूसरा है भाषा की ध्वनि को पहचाना जा सकता है, पृथक किया जा सकता है, स्थिति के अनुसार ढाला जा सकता है, तीसरा है आपका भाषा की ध्वनियों को याद करने की आवश्यकता है, याद आया है फ्रेंड्स, ये देखिए आपका निगेटिव है। चौथा आपका भाषा की ध्वनियां पहचानी नहीं जा सकती और न ही स्थिति के अनुसार ढाली जा सकती हैं, ये भी देखिए आपका गलत होगा। अब सबसे और राइट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, भाषा की ध्वनि जो होती है उसको पहचाना जा सकता है, उसको पृथक यानी कि अलग भी किया जा सकता है और स्थिति के अनुसार ढाला भी जा सकता है। ठीक है, जैसे देखिए जैसे ही बच्चे का भाषा कौशल विकसित होता है, उसे ज्ञात हो जाता है कि बोले जाने वाले शब्द अलग अलग ध्वनियों से बनाए जाते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है कि रेखा अपने विद्यार्थियों को आरंभ, मध्य और अंत की ध्वनियों को पृथक पृथक कर पृथक पृथक कर पहचानने में मदद कर रही है। इस तरह से वह किस पहलू को मजबूत कर रही है? देखिए यहाँ पर क्या है, ध्वन्यात्मक जागरूकता, दूसरा है आकृति मूलक जागरूकता, तीसरा है चित्रमूलक जागरूकता, चौथा है आपका फ्रेंड्स व्याकरण जागरूकता। तो देखिए फ्रेंड्स, जो रेखा है वो अपने विद्यार्थियों को जो बता रही है आरंभ आरंभ, मध्य और अंत की ध्वनियों को अलग-अलग करने के लिए पहचान करने में जो मदद कर रही है, तो उसको आप क्या कहेंगे? वो आपका क्या हो जाएगा, ध्वन्यात्मक जागरूकता। ठीक है फ्रेंड्स, आपका राइट ऑप्शन यही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड, ध्वन्यात्मक जागरूकता जो होता है वो बोले गए शब्दों में व्यक्तिगत ध्वनियों या स्वरों को पहचानने और उनमें हेर फेर करने की क्षमता है। ठीक है, यह पढ़ना सीखने के आधार है। ओके, और कम उम्र में संभावित पढ़ने की समस्याओं को रोकने में महत्वपूर्ण होती है ये। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। ये देखिए आपके ऑनलाइन शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा हुआ है। ठीक है फ्रेंड्स, जो लोग अभी तक देखिए हमारी हिंदी की संपूर्ण क्लास नहीं देखी है वो लोग जा करके देख लीजिए, बहुत ही आप लोग को हेल्पफुल मिलेगा। हमारे चैनल पेज पर जा करके आप लोग देखिए, वहाँ पे संपूर्ण हिंदी की क्लास पड़ी हुई है अट्ठावन मिनट की। देखिए फ्रेंड्स, हमारा अगला क्वेश्चन है, समीना अपने विद्यार्थियों के लिए पठन के समय बहुत से चित्रों और दृश्यों का प्रयोग करती है। दृश्यात्मकता उसके विद्यार्थियों को किस तरह से मदद करेगी? पहला है ऑप्शन आपका कि जिस विचार बिंदु के बारे में वे सोच रहे हैं उसे समझने में, दूसरा है पाठ्य सामग्री को बेहतर तरीके से समझने के लिए उसका चित्र बनाने में, तीसरा है पाठ्य सामग्री से जुड़ी फिल्म को बेहतर तरह से समझने में, चौथा है आपका अपने पठन संबंधी गृह कार्य की अच्छी तरह से योजना बनाने में। तो देखिए फ्रेंड्स, इसका जो राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा कि जो आपकी समीना है, ठीक है, अपने विद्यार्थियों के लिए पठन के समय बहुत से चित्रों और दृश्यों का प्रयोग करती है। ठीक है, दृश्यात्मकता उसके विद्यार्थियों को पाठ्य सामग्री को बेहतर तरीके से सबने समझने के लिए उसका चित्र बनाने में मदद करेगी या करती है। तो देखिए आपका यहाँ पे राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा फ्रेंड्स, पाठ्य सामग्री को बेहतर तरीके से समझने के लिए उसका चित्र बनाने में। ओके फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, देखिए आपका क्या है अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड है कि निर्देशित पठन विद्यार्थियों को उन पठन युक्तियों युक्तियों के विकास के माध्यम से पठन प्रक्रिया पर बेहतर अधिकार प्राप्त करने में मदद करता है। जो पहला है आपका ऑप्शन कि डिकोड करने और अर्थ निर्माण में मदद करती है, दूसरा है डिकोड करने और कूटबद्ध करने में मदद करती है, तीसरा है आपका डिकोड करने और साकार कल्पना करने में मदद करती है। चौथा है फ्रेंड्स के डिकोड करने और पठन करने में मदद करती है। ओके फ्रेंड्स, तो देखिए इसका जो राइट ऑप्शन आपका हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, डिकोड करने और अर्थ निर्माण करने में मदद करती है। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। फटाफट से हम लोग पंद्रह क्वेश्चन कंप्लीट कर लेते हैं अपने। I hope आप लोगों को हमारी क्लास समझ में आ रही होगी और पसंद भी आ रही होगी। जो लोग अभी तक हमारे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब नहीं किए वो लोग लाइक एंड सब्सक्राइब कर दीजिए। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है कि अपने विद्यार्थियों को कहानी सुनाने के बाद रोजी उन्हें फ्लैश कार्ड देती है। वह विद्यार्थियों से कहती है कि इन्हें कहानी के क्रम में व्यवस्थित करो। रोजी उनके किस कौशल का आकलन कर रही है, ठीक है। जो देखिए जो शिक्षा शिक्षक हैं, ठीक है, अपने विद्यार्थियों को कहानी सुनाने के बाद रोजी उन्हें फ्लैश कार्ड दिखाती है, ठीक है। वह विद्यार्थियों से कहती है कि कि इन्हें कहानियों के क्रम में व्यवस्थित करो, ठीक है। रोजी उनके किस कौशल का आकलन कर रही है, पठन, श्रवण, वाचन, साकार कल्पना करना। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट ऑप्शन हो जाएगा वो श्रवण का आकलन कर रही है। यानी कि इसका क्या मतलब हो जाएगा फ्रेंड्स कि देखिए जो रोजी है वो बच्चों के श्रवण कौशल का आकलन कर रही है। ओके, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि साधना परीक्षा प्रश्नों के कठिनाई स्तर को समझ रही है। एक प्रश्न के काठिन्य स्तर का मूल्य नब्बे रुपए है, ठीक है, नब्बे है। साधना को इस प्रश्न का क्या करना चाहिए? पहला है इस प्रश्न को परीक्षा प्रश्न पत्र में रखना चाहिए। दूसरा है इस प्रश्न को परीक्षा परीक्षा प्रश्न पत्र में नहीं रखना चाहिए। तीसरा है यह प्रश्न सामान्यतः परीक्षा के लिए कठिन है। चौथा है यह प्रश्न परीक्षा के लिए एक अच्छा प्रश्न है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा कि देखिए जो साधना है, ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा साधना को इस तरह के कठिन प्रश्नों को नहीं रखना चाहिए जिसका कठिनाई स्तर नब्बे से अधिक हो। ओके फ्रेंड्स, तो यहाँ पे देखिए आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, टू, इस प्रश्न को परीक्षा प्रश्न में नहीं रखना चाहिए। आइए फ्रेंड्स अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स हमारा अगला क्वेश्चन है कि बुनियादी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण कौशल बी I C S की अवधारणा किसके द्वारा की गई थी? पहला है आपका स्टीफन क्रैसन, दूसरा है लेव वाइगोत्स्की, तीसरा है बी एफ स्किनर, चौथा है आपका जिम क्यूमिन्स। ठीक है, तो देखिए फ्रेंड्स जो आपका बुनियादी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण कौशल है, ठीक है, ये जो अवधारणा है ये आपकी किसने दिया है, जिम क्यूमिन्स ने दिया है। ओके फ्रेंड्स, देखिए इन्होंने क्या कहा है कि बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल्स, ठीक है, इसका फुल फॉर्म होता है basic interpersonal communication skills C I C S. दैनिक सामाजिक आमने सामने में बातचीत बातचीत में आवश्यक भाषाई कौशल को ये संदर्भित करता है। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है कि गुरजीत अपने विद्यार्थियों को सामाजिक कौशल और सामाजिक भाषा सिखाना चाहती हैं, ठीक है। देखिए ये जो गुरजीत हैं वो एक शिक्षक हैं, शिक्षिका हैं, ठीक है। वो अपने विद्यार्थियों को सामाजिक सामाजिक भाषा सिखाना चाहती हैं, ठीक है, सामाजिक कौशल और सामाजिक भाषा। इसके लिए कौन सी युक्ति सर्वोत्तम होगी? ड्रामा, खेल, रोल प्ले, वाद विवाद। तो देखिए फ्रेंड्स, जो सामाजिक कौशल और सामाजिक भाषा का विकास करना होता है, ठीक है, उसके लिए सबसे सर्वोत्तम आपका क्या होगा? रोल प्ले, ठीक है। देखिए रोल प्ले वह गतिविधि गतिविधि होती है जिसमें छात्र कोई भूमिका निभाते हैं, ओके फ्रेंड्स, और किसी छोटे परिदृश्य के दौरान वे उस भूमिका में बोलते हैं और अभिनय करते हैं। और वे देखिए जैसे वे जिस पात्र की भूमिका निभा रहे हैं उसके व्यवहार और उद्देश्यों को अपना लेते हैं। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि भाषा अधिगम में मौन अवधि चुनौतीपूर्ण यानी कि महत्वपूर्ण है, यह कथन क्या है? भाषा अधिगम में मौन अवधि सही है, आंशिक रूप से सही है, गलत है, तथ्यात्मक रूप से सही नहीं है। तो इसका फ्रेंड्स देखिए राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही है, ठीक है। भाषा अधिगम में मौन अवधि चुनौतीपूर्ण होती है, ठीक है, तो यह सही है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है आपका। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से बुनियादी अंतर्वैयक्तिक संप्रेषण कौशल बी आई सी एस और संज्ञानात्मक अकादमिक भाषा निपुणता सी ए एल पी के बारे में क्या सही है? देखिए पहला ऑप्शन क्या है, सी ए एल पी और बी आई सी एस के लिए दूसरा शब्द है। दूसरा है सी ए एल पी और बी आई सी एस से भिन्न है, C A L P B I C S से संबंधित नहीं है। तीसरा सी ए एल पी और बी आई सी एस का विस्तार है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका क्या हो, आ, क्या है, दो है, सी ए एल पी और जो बी आई सी एस है ये दोनों भिन्न है, ठीक है, अलग है। देखिए फ्रेंड्स जो आपका बी आई सी एस है वो बेसिक इंटरपर्सनल कम्युनिकेशन स्किल, ठीक है, संवादी प्रवाह को संदर्भित करता है। जैसे हो गया आमने सामने परिचित संदर्भों में वस्तुओं या अनुभवों के बारे में बात करने की क्षमता होती है, कौन सी, ये वाली बी आई सी एच, ठीक है। और देखिए जो सी ए एल पी होता है वो संज्ञानात्मक अकादमिक भाषा प्रवीणता, ठीक है, स्कूल के विषयों में सफल होने के लिए आवश्यक मौखिक और लिखित भाषा है ये। ओके फ्रेंड्स ध्यान से पढ़िएगा, कॉपी पेन लेकर के अपना नोट्स बनाते रहिए और हम आप लोगों के डेली यही क्वेश्चन सॉल्व कराते रहेंगे, डेली आप लोग करिए। I hope आप लोग 120 क्वेश्चन से ज़्यादा ही सही कर कर लेंगे अपने एग्जाम में और स्कोर भी अच्छा लाएंगे।
देखिए, अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि सुनकर याद कर लेने वाले, मौखिक निर्देशों को प्राथमिकता देने वाले और श्रवण एवं वाचन के माध्यम से सीखने वाले विद्यार्थी किस प्रकार के अधिगम को चाहते हैं? पहला है दृश्यात्मक, श्रव्य, गत्यात्मक, स्थानिक। यहाँ पर देखिए क्या पूछा है फ्रेंड्स, सुनकर याद करने वाले, मौखिक निर्देशों को प्राथमिकता देने वाले। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए आपका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सुनकर और मौखिक, तो यानी कि श्रव्य। ठीक है, सुनकर याद करने वाले, मौखिक निर्देशों को प्राथमिकता देने वाले, श्रवण एवं वाचन के माध्यम से सीखने वाले विद्यार्थी श्रव्य प्रकार के अधिगम को चाहते हैं। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सी शब्द रचना की प्रक्रिया है? पहला है गढ़न, शब्द निर्माण यानी कि उद्धृत करना, संयोजन, मिलाना, मिश्रण। ठीक है, मिलाना का मतलब क्या होता है? मिश्रण। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा, क्या पूछा है कि निम्नलिखित में से कौन सी शब्द रचना की प्रक्रिया है? तो देखिए फ्रेंड्स ये भी होगा आपका गढ़न, उद्धृत करना, संयोजन, मिलाना। ठीक है, इसका राइट ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, फोर्थ। ओके फ्रेंड्स, आइए अगला क्वेश्चन देखते हैं हमारा, अगला और सबसे लास्ट क्वेश्चन है ये। देखिए, यह किस आधार पर कहा जाता है कि अध्यापक को जहाँ तक संभव हो चुप रहना चाहिए और शिक्षार्थियों को जहाँ तक संभव हो भाषा प्रयोग यानी बोलने के अधिक से अधिक अवसर देने चाहिए। ये क्या है आपका, देखिए पहला ऑप्शन है आपका सजेस्टोपीडिया यानी कि परामर्श कोष, दूसरा है समग्र भौतिक प्रतिक्रिया, तीसरा है मौन विधि, चौथा है आपका समग्र भाषा। तो देखिए फ्रेंड्स इसका जो आपका सही ऑप्शन हो जाएगा वो क्या हो जाएगा यहाँ पर, मौन विधि। ठीक है, देखिए यह सीबीएसई के अनुसार सॉरी हाँ देखिए सॉरी वो गलत पढ़ लिया हमने, बोल दिया है। ठीक है, देखिए जो ये समग्र भौतिक प्रतिक्रिया के आधार पर कहा जा सकता है कि अध्यापक को जहाँ तक संभव हो वहाँ तक चुप रहना चाहिए। ठीक है, और शिक्षार्थियों को जहाँ तक संभव हो भाषा प्रयोग यानी कि बोलने के अधिक से अधिक अवसर देने चाहिए। ओके फ्रेंड्स, तो आपका देखिए राइट ऑप्शन क्या हो जाए, सॉरी यहाँ पे राइट ऑप्शन आपका।